हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम अशोक कुमार प्रजापति है। Welcome to Maths and More. Maths and More पे आप लोगों का स्वागत है। आशा करता हूँ कि आप लोगों की प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी। और मैंने पहले भी सैम्पल पेपर के बारे में बताया था कि जब प्रिपरेशन हमारा सिलेबस पूरा हो जाता है तो हम सैम्पल पेपर को सॉल्व करते हैं। और ये मैंने बताया था सुपर आपको ट्वेंटी के बारे में, टेंथ क्लास की मैथ्स का है, बाकी भी सब्जेक्ट का बताया था मैंने, और ट्वेल्थ के मैथ्स के बारे में बताया था। तो इसमें आज मैं सैम्पल पेपर ट्वेल्व, कुछ बच्चे बोले हैं कमेंट में कि सैम्पल पेपर ट्वेल्व जो अनसॉल्व है, टेन इसमें सॉल्व पेपर है और टेन अनसॉल्व है। तो अनसॉल्व का मैं ये कर रहा हूँ क्वेश्चन सैम्पल पेपर ट्वेल्व का। इसमें देखो पहला क्वेश्चन है, देखो एमसीक्यू में मेन क्या होता है कि हम क्वेश्चन तो सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन हमको ये देखना होता है कि कम से कम टाइम में हम कैसे सॉल्व करते हैं। तो सैम्पल पेपर ट्वेल्व का जो पहला क्वेश्चन इसमें दिया है कि find the middle term of the A P of the A P six दिया है, सिक्स दिया है, थर्टी थर्टीन दिया है, ट्वेंटी दिया और टू हंड्रेड सिक्सटीन। सिक्स दिया है आपका, थर्टीन दिया है, उसके बाद से ट्वेंटी दिया है और लास्ट में आपको दिया हुआ है डैश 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 ये टू हंड्रेड सिक्सटीन। ये आपको एपी दिया हुआ है। इस एपी का आपको मिडिल टर्म बताना है, इस एपी का आपको मिडिल टर्म बताना है कि इसका मिडिल टर्म क्या है। अब देखो मिडिल टर्म देने के लिए ऑप्शन आप देखोगे, इसमें ऑप्शन जो दे रखा है आपको वो दिया है वन हंड्रेड वन, फिर दिया है वन हंड्रेड टेन, फिर दिया आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी और फिर दिया वन हंड्रेड इलेवन। ये एक एपी दिया है, इस एपी का आपको मिडिल टर्म बताना है और ये आपको ऑप्शन दिया है। अब देखो इसको करेंगे कैसे हम। एक तो तरीका ये है कि आप इसका एन निकालोगे, ए आपको पता है, डी इसमें कितना हो जाएगा थर्टीन माइनस, ये तो ए हो गया पता है आपको, एमसीक्यू है तो जितना कम टाइम में हम सॉल्व कर सके वो हमको कोशिश करना है। तो हमको इसमें डी की जो वैल्यू दिया हुआ है, डी आपका थर्टीन माइनस सिक्स आ जाएगा, सेवन आ जाएगा, आपको पता है। अब देखो कोई भी टर्म जो आपको आता है, जैसे मान लो कि इसमें मिडिल टर्म आएगा, कोई भी टर्म आएगा, तो ए एन जो जनरली होता है, ए एन आपका आता है a plus n minus one into d. जैसे मान लो हमने ए फाइव निकाला तो ए प्लस क्या आएगा, फोर डी आएगा। इसका मतलब ये होता है कि जो भी टर्म आपका है उसमें से ए आप माइनस करते हो, फर्स्ट टर्म माइनस करते हो, तो वो कॉमन डिफरेंस जो डी है उससे पूरी तरह डिवाइड होगा। ये इसका कॉन्सेप्ट है और इससे हम निकाल सकते हैं कि इसमें जो भी आपको ऑप्शन दिया होगा, एक ही ऑप्शन ऐसा होगा जो कि वो आंसर आएगा, बाकी तीन ऑप्शन नहीं होगा। देखो इसी क्वेश्चन में चेक करके दिखा रहा हूँ। जैसे आपका हंड्रेड वन, मैं पहले स्लो बता रहा हूँ फिर आपको समझ में आ जाएगा तो आप फास्ट क्वेश्चन को कर सकते हो। वन हंड्रेड वन में से सिक्स माइनस करो, जो भी आपका ऑप्शन दिया, क्योंकि ये जो टर्म है उसमें से आप फर्स्ट टर्म माइनस करोगे तो जो आएगा वो डी का मल्टीपल होगा, माने कॉमन डिफरेंस से डिवाइड होगा। जैसे मान लो ए फाइव जो भी नंबर दिया है उसको ए से माइनस करोगे, a five minus a upon ये D equal to four आएगा, मतलब ये पूरे पूरे डिवाइड होगा आपका। ये कॉन्सेप्ट होता है इस क्वेश्चन का। अब जैसे वन हंड्रेड वन दिया आपका, वन हंड्रेड वन में से सिक्स माइनस करोगे तो ये नाइन्टी फाइव आएगा आपका। नाइन्टी फाइव जो है सेवन से कभी नहीं डिवाइड होगा, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, नहीं कट रहा। हम ओरल निकालते चले जाएंगे और डिवाइड करते जाएंगे। जैसे इसमें से हम सिक्स माइनस करेंगे तो वन जीरो फोर आएगा। वन जीरो फोर जो होगा आपका सेवन से नहीं कटेगा, सेवन से काटोगे वन टाइम जाएगा, फिर थ्री और आपका फोर आएगा, थर्टी फोर सेवन से नहीं कटता है, सेवन फाइव या थर्टी फाइव होता है। फिर आपका वन ट्वेंटी आएगा, वन ट्वेंटी में से सिक्स माइनस करोगे तो वन हंड्रेड फोर्टीन आएगा, ये भी सेवन से नहीं कटेगा, आप इसको भी सेवन से काटोगे तो ये नहीं कटेगा। फिर आपका आएगा वन वन वन, इसको आप सिक्स माइनस करोगे तो वन जीरो फाइव आएगा, वन जीरो फाइव आपका सेवन से क्या होता है डिवाइड हो जाता है, फिफ्टीन सेवन जाता है। तो ये आपका वन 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 जो होगा ये मिडिल टर्म होगा, जो आपका क्वेश्चन पूछ रहा था। पहला क्वेश्चन जो है सैम्पल पर जिन बच्चों ने सुपर ट्वेंटी खरीदा होगा उसका फर्स्ट क्वेश्चन जो है find the middle term of the A P six thirteen twenty two hundred sixteen dash dash, इसका मिडिल टर्म क्या होगा। अब मैं देखो इसका निकालोगे ऐसे आप तो बहुत टाइम लगेगा, तो मेरा फोकस ये होता है, हम लोग कॉम्पिटेटिव भी पढ़ाते हैं, एन डी ए का, सी डी एस का, एस एस सी का, रेलवे का भी तैयारी कराता हूँ और अनअकैडमी पे भी मैं पढ़ाया हूँ। तो इसलिए आप लोगों को ये जो चीज़ें हैं वो जल्दी से समझ में आ जाएगी, क्योंकि हम ट्रिक से बताएंगे कैसे क्वेश्चन को आप जल्दी से जल्दी कर सकते हो। तो इसमें आपका जो डी ऑप्शन है वन हंड्रेड वन आपका आपका करेक्ट है। अब देखो इसमें एक दूसरा क्वेश्चन आ रहा है आपका कि इसमें ये कह रहा है कि for what value of a, for what value of a point a comma one, one comma minus one, eleven comma four are collinear. अब देखो थोड़ा सा इसमें आप दिमाग लगाओगे तो ये जल्दी से क्वेश्चन हो सकता है यदि आप इसको प्लॉटिंग करके कर सकते हो, और नहीं तो आपको इसमें क्या करना पड़ेगा, कोई भी कोलिनियर होता है, जैसे दिया ए कॉमा वन, फिर दिया आपका यहाँ पे वन कॉमा माइनस वन, और फिर दिया है एलेवन कॉमा फोर, ये आपको दिया है और ये कोलिनियर दिखाना है, कोलिनियर दिखाना है। तो इसमें ए की वैल्यू क्या होगी, ऑप्शन में आपको दिया है ए की वैल्यू फाइव दिया है, फिर आपको वन दिया है, फोर दिया है और आपका ए की वैल्यू टू दिया है, ये ऑप्शन में दिया है। अब इन क्वेश्चनों को हम जल्दी से जल्दी कैसे करेंगे ये हम इस पर फोकस करते हैं। देखो आप जब भी आप इसको प्लॉट करोगे, नंबर को आप प्लॉट करोगे, आप थोड़ा सा भी आइडिया देखोगे इस तरह प्लॉटिंग होती है, तो वन कॉमा माइनस वन, ये वन यहाँ है तो वन कॉमा माइनस वन आपका यहाँ पे आएगा, और ये जो आप पॉइंट लो ये एक्स एक्सिस वाई, और मान लो कि ये एलेवन कॉमा फोर यहाँ पे एलेवन लेते हो, ये वन हो गया, और ये आप मान लो हमने आपने एलेवन लिया तो एलेवन कॉमा फोर आपको कहीं यहाँ जाएगा, ऊपर को जाएगा, और ये लाइन आपकी ऐसे चली जाएगी ये।
ये समझ में आ रहा होगा। इस तरह आप ये बनाते हो तो देख रहे हो ये दो ट्रायंगल बन रहा है इस तरह। ये देखो ये आपका ये वन है और आपको जो इसमें एक दिया है option a comma one, a comma one आपका कहाँ आएगा, ए कॉमा वन मतलब वाई तो वन है। ये देख लो इधर जो जितना डिस्टेंस होगा तो उसी डिस्टेंस पे इस तरह के आएगी वन। ये पॉइंट आपको निकालना है, ये ए बताना है कि यहाँ से ये कितना है। अब देखो इस तरह का आप क्वेश्चन करोगे तो मैंने पहले भी बताया कि तीन पॉइंट दिया है आपका यहाँ पे, ए कॉमा वन और one comma minus one, eleven comma four. इसको जो एरिया का फार्मूला होता है, मैं दोनों तरीका बता रहा हूँ। एरिया का फार्मूला वन बाई टू होता है एक्स वन और y two minus y three, फिर आपका होता है plus x two y three minus y one, और प्लस होता है x three y one minus y two. ये फार्मूला होता है। इससे भी आप एरिया का फार्मूला इक्वल टू जीरो करके कर सकते हो कोलिनियर में। इसमें क्वेश्चन में कैसे करोगे आप, इसको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये आपका वन कॉमा माइनस वन है, ये डिस्टेंस आपकी वन है, ये डिस्टेंस आपकी फोर है। आप इसको ध्यान से देखोगे तो यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस जो है ये आपकी टेन आएगी, क्योंकि ये वन है और ये इलेवन है, यहाँ पे इलेवन है, तो यहाँ से यहाँ की डिस्टेंस ही आपकी टेन आएगी। हम इसमें क्या करेंगे कि आपको देख रहे हो कि ये जो ट्रायंगल होगा ये नाइन्टी डिग्री होगा, यहाँ में नाइन्टी होगा, तो ये बड़ा ट्रायंगल जो बन रहा है आपका ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल जो आपका सिमिलर बनेगा। जब ये चीज़ें समझ में आ जाता है तो सेकेंडों में क्वेश्चन हो जाता है, बस समझने में टाइम लगता है कई बार। ये वाई एक्सिस आपने लिया है तो देखो ये साइड ये दोनों सिमिलर क्योंकि नाइन्टी हो गई, ये एंगल दोनों में इक्वल होगा। जब ये साइड का रेशियो वन रेशियो फोर दिया है तो ये जो साइड होगी इसका भी रेशियो वन रेशियो फोर होगा। तो ये आपका वन होगा यहाँ से, तो ये आपका कितना होगा यहाँ पे फोर होगा, मतलब वन और फोर होगा तो ये पूरा डिस्टेंस टेन है, तो ये टू होगा तो ये फाइव आपका एट हो जाएगा, ये टू होगा तो यहाँ से एट हो जाएगा। अब देखो यहाँ से आप टू जाओगे, ये वन है यहाँ से वन पे है, और यहाँ से टू जाओगे तो ये थ्री आएगा, यहाँ पे टू आएगा थ्री, मतलब ये थ्री मिल गया आपको, ये थ्री कॉमा जीरो मिल गया। ये पॉइंट जहाँ इंटरसेक्ट करा थ्री कॉमा जीरो हो गया। ये आपको अच्छी तरह समझ में आ गया। अब जो इधर आपके डिस्टेंस वन है तो यहाँ भी वन होगा, तो यहाँ से ये टू यूनिट पे तो ये भी टू यूनिट पे होगा, तो ये जब टू यूनिट पे होगा तो ये थ्री है तो ये आपका फाइव कॉमा जीरो हो जाएगा। ये फाइव पूरी डिस्टेंस यहाँ से एट थी, है मैं यहाँ लिख देता हूँ, ये पूरा एट था, तो ये फाइव कॉमा, और यही आपको पूछ रहा है कि ये जो पॉइंट आपका है क्या है, तो ये फाइव कॉमा क्या होगा वन होगा, तो ए की वैल्यू इसमें क्या हो जाएगी फाइव हो जाएगी, जो आपका ये आंसर सही था, ए की वैल्यू फाइव। आप कोलिनियर से भी निकालोगे तभी भी आपकी ए की वैल्यू फाइव आएगी। अब मैं इसको ट्रिक से बताई, इस फार्मूले में आप पुट करते हो, इस फार्मूले में आप पुट करके निकालते हो ये value a x one y one x two y two x three y three, और तब अब इसको निकालोगे तब भी आपका आंसर ए की वैल्यू फाइव ही आएगी। देखो मैं जो एम सी क्यू बताता हूँ उसमें थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि मैं कॉन्सेप्ट से बताता हूँ कि और भी क्वेश्चन आप इसके बेस पे कर सकते हो। बेस जानना और कॉन्सेप्ट जानना मैथ्स में बहुत ज़रूरी होता है कि उसके यूज़ करके हम कैसे और से और हम क्वेश्चन कर सकते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये मैंने क्वेश्चन आपको बताया, मेरे ख्याल से अच्छी तरह समझ में आया होगा। एक क्वेश्चन मैंने पूछा था आपसे जो पीछे इसका वीडियो बनाया था कि आपको एक डाइज को थ्रो करते हो, डाइज को थ्रो करते हो तो उसमें हमने पूछा था कि मल्टीपल ऑफ, आप पूछा था उसमें मल्टीपल ऑफ टू और थ्री पूछा था, तो उसकी प्रोबेबिलिटी क्या होगी। तो उसमें टू की प्रोबेबिलिटी जो होती है, टू का मल्टीपल जो होगा वो आपका टू होगा, फोर होगा और आपका सिक्स होगा, और थ्री का मल्टीपल थ्री होगा और सिक्स होगा। सिक्स इसमें कॉमन आ रहा है इसलिए वन टू थ्री फोर, तो ये फोर बाई टोटल आपका सिक्स, तो ये प्रोबेबिलिटी फोर बाई सिक्स थी और सिंप्लीफाई करके टू बाई थ्री। तो जो मैंने क्वेश्चन पूछा था उसका जो आंसर था वो टू बाई थ्री था। फिर आज एक क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूँ आपसे और फिर इसका आप लोग आप आंसर जरूर बताना। क्वेश्चन इसी का है आपका, ये सैंपल पर ट्वेल्व का ही है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। कह रहा है कि the mean of n odd natural number, the mean of n odd natural number is क्या होगा। एन ऑड नेचुरल नंबर का मीन पूछना है, मीन मीन पूछा है इसमें, मैं लिख देता हूँ यहाँ पे mean mean of first n odd natural number, इसका मीन आपको बताना है। ऑप्शन में दिया है आपका n plus one by two, उसके बाद दिया है एन बाई टू, उसके बाद दिया है एन स्क्वायर और ये दिया है आपका एन। ये ए हो गया, बी हो गया, सी हो गया, डी हो गया, सीरियल से लिखा है। आप ऑप्शन में कमेंट बॉक्स जाके और वहाँ पर बता सकते हो कि कौन सा ऑप्शन इसका सही है। The mean of first n odd natural number, odd natural number का एन ऑड नेचुरल नंबर का मीन क्या होगा आपको ये बताना है। N plus one by two option है, n by two, n square और एन इसमें ऑप्शन दिया है। आशा करता हूँ वीडियो ये अच्छी तरह आपको समझ में आया होगा। इसको आप ज़्यादा ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, आपको पसंद आ रहा है तो आप आप इससे कुछ भी सीखते हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, कोई सजेशन वो भी आप दे सकते हो। और चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो। इस पर आप लोगों को बोर्ड के अकॉर्डिंग जो भी होगा अच्छे से अच्छे क्वेश्चंस में बताता रहूँगा। All the best, thanks.